नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Pranjali आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक सुपर फूड के बारे में। किसी फूड को सुपर फूड कब कहते हैं दोस्तों? जब उसमें दोस्तों बहुत ही प्रचुर मात्रा में विटामिन्स, मिनरल, फाइबर ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छे से हों तो हम उसको एक सुपर फूड की कैटेगरी में रखते हैं। तो इस सुपर फूड की कैटेगरी में आज मैं आपको बताऊंगी दोस्तों sweet potato यानी कि शकरकंद के बारे में। दोस्तों शकरकंद अभी ठंड शुरू हो रही है और बहुत ही आसानी से हमारे आसपास मिल जाता है। आज मैं आपको sweet potato के कुछ ऐसे नायाब गुणों के बारे में बताऊंगी जिसको सुनने के बाद अगर अभी तक अगर आप स्वीट पोटैटोज़ का प्रयोग नहीं करते थे तो आप ज़रूर खाना शुरू कर देंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है दोस्तों, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अब आप सभी मेरे साथ मेरी वेबसाइट Dr. Pranjali डॉट कॉम पे जुड़ सकते हैं, जहां आपको मेरे अपॉइंटमेंट एवं मेडिसिन संबंधित सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। मेरे आगे जितने ब्लॉग्स आएंगे, चाहे वो हेल्थ हो या होम्योपैथिक रिलेटेड हो, उन सभी की नोटिफिकेशन आपको मिलती जाएगी। और अगर आप सभी मेरे साथ मेरे SOCIAL MEDIA प्लेटफॉर्म पे जुड़ना चाहते हैं तो उन सभी के लिंक भी आपको मिल जाएंगे। तो आप सभी एक बार मेरी साइट को विजिट ज़रूर करें। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों स्वीट पोटैटोज़ यानी कि शकरकंद के बारे में। दोस्तों शकरकंद आप सभी ने कभी ना कभी ज़रूर खाया होगा, बहुत लोगों को बहुत पसंद भी होता है, लेकिन दोस्तों जो उसके गुण हैं उसकी इम्पोर्टेंस को और भी ज़्यादा बढ़ा देते हैं। तो मैं आज उसके कुछ सात से आठ ऐसे गुणों के बारे में बताऊंगी जिनको आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि आपके इन पर्टिकुलर एरियाज पे भी इतना अच्छा काम कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं दोस्तों इसके गुणों में से एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट की, वो है आँखों की रोशनी। जी हाँ दोस्तों, ये हमारे आँखों की रोशनी को अच्छा करने में मददगार होता है। इसमें विटामिन ए बहुत ही प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। तो अगर आपके घर में बच्चे हैं और आपको ऐसा महसूस होने लगा है कि उसकी आंखें धीरे-धीरे कमज़ोर हो रही हैं, या बुजुर्ग भी हैं आप और या एडल्ट हैं, किन्हीं के भी केस में ये चीज़ लागू होती है और आपको फील हो रहा है कि अब आपकी आंखें थोड़ी कमज़ोर पड़ रही हैं या बच्चे की आंखें कमज़ोर हो रही हैं, आप शकरकंद यानी कि sweet potato का प्रयोग शुरू करें। नेक्स्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट इसके गुण है दोस्तों वो है शुगर के केस में बहुत ही अच्छा रोल प्ले करती है दोस्तों। यूजुअली आप सोचते होंगे sweet potato है, मीठा है और इसको हमें नहीं खाना चाहिए, लेकिन ऐसी बात नहीं है दोस्तों। जो शकरकंद होती है इसका जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो बहुत लो होता है। लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स होने से क्या होता है, जो ग्लूकोज लेवल है वो एकदम से शूट अप नहीं करता हमारे शरीर में। जैसे आप समझे शक्कर होती है, जो चीनी होती है, उसका बहुत ही हाई, अ, ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है। तो जैसे ही आप खाते हैं आपके शरीर में ब्लड ग्लूकोज लेवल बहुत तेज़ी से रेज कर जाता है। लेकिन जब आप शकरकंद का प्रयोग करते हैं तो ये आपके बॉडी में ग्लूकोज लेवल को धीरे धीरे इंप्रूव करता है, एकदम से शूटअप नहीं करने देता। तो आप अगर डायबिटिक पेशेंट हैं तो आप इसका प्रयोग करें। इसमें पाया जाने वाला मैग्नीशियम दोस्तों ये शुगर को, इवन जो डायबिटीज़ है उसको प्रिवेंट करने में भी मददगार होती है। तो आपका अगर प्री डायबिटिक कंडीशन में आप पहुंच गए और आपको लग रहा है कि आप सस्पेक्ट कर रहे हैं कि आपका शुगर रेस कर सकता है, तो भी आप जो शकरकंद है उसका प्रयोग करना शुरू कर दें दोस्तों। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों इसकी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट की जो आए दिन सभी में देखने को मिलती है, वो है आपके डाइजेशन रिलेटेड इश्यूज़ के बारे में। दोस्तों इसके अंदर जो फाइबर पाया जाता है वो सॉल्युबल फाइबर होता है। यूजुअली ये फाइबर हमें कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देते क्योंकि वो अपने अंदर फाइबर में पानी को स्टोर करके रखता है। क्योंकि जब भी कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम होती है, मोशन बहुत हार्ड क्यों होने लगता है, क्योंकि उसमें वाटर कम होने लगता है। लेकिन जब शकरकंद है ये अंदर पानी को रोक के रखता है और हमें कॉन्स्टिपेशन जैसी शिकायत से बचाता है। दूसरी, ये हमारे दोस्तों जो गट बैक्टीरियाज होते हैं, जो हमारे आंतों में मिलने वाले बैक्टीरियाज हैं, जिनको हम अच्छे बैक्टीरियाज बोलते हैं, उनकी उनको बढ़ाने में भी मददगार होता है। तो जैसे आपको लगता है आपका डाइजेशन अच्छा नहीं रहता, आपको बार बार या तो मोशन ज़्यादा लगता है या कम लगता है, जैसे कि आईबीएस के पेशेंट्स में जैसी हिस्ट्री देखने को मिलती है, तो अगर आप भी आईबीएस से सफ़रर हैं, आपका मोशन इस तरह से इरेगुलर रहता है, तो भी आप शकरकंद का प्रयोग शुरू कर दें, ये आपके डाइजेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। नेक्स्ट दोस्तों ये अल्सरेशन के केस में भी बहुत अच्छी काम करती है। अगर आपको दोस्तों शरीर में कहीं अल्सर, मतलब पेट में स्पेशली आपके आंतों में अल्सर बन रहा है, या फिर आपको पेप्टिक अल्सर है, गैस्ट्रिक अल्सर है, किसी तरह के अल्सरेशन की हिस्ट्री है या आपको बना हुआ है, यूजुअली क्यों हो जाता है अल्सर, या तो आप बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ों का इंटेक कर रहे हैं जिससे शरीर में अल्सरेशन होने के चांसेस होते हैं, या बहुत ज़्यादा मेडिसिन इंटेक किया आपने, एंटीबायोटिक बहुत ज़्यादा खाई है, तो उससे भी आपको गैस्ट्राइटिस या अल्सरेशन होने के चांसेस होते हैं। तो ये आपके जो अल्सरेशन इश्यूज़ हैं उनको कम करने में मददगार होता है, और अगर आपको है तो वो उसको कम करता है, और अगर नहीं है तो उसको प्रिवेंट करता है कि आपको अल्सरेशन जैसी परेशानी शरीर में ना देखने को मिले। दोस्तों अब हम बात करेंगे हेयर और स्किन के बारे में। दोस्तों जो शकरकंद होती है उसमें बहुत ही प्रचुर मात्रा में तीन ऐसे विटामिन मिलते हैं जो हमारे बालों और स्किन के लिए बहुत ज़्यादा लाभप्रद हैं, जो कि विटामिन ए, विटामिन ई और सी हैं। ये तीन विटामिन दोस्तों हमारे स्किन को अच्छा रखने, हमारे बालों को सुंदर और घना बनाने, इनमें सब में बहुत ज़्यादा मददगार हैं। तो अगर आप शकरकंद का प्रयोग लंबे समय तक करते हैं तो आपके स्किन और बाल बहुत ही ज़्यादा अच्छे और एक नरिश्ड फील करने लगते हैं और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सुंदर देखने लगती है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों, इसके अंदर जो एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है, मतलब कहीं पे भी आपको सूजन है, जैसे गठिए की बीमारी है या फिर आपको अर्थराइटिस है या कोई भी ऐसा ऑटो इम्यून इशू है जिसमें अंदर आपके शरीर में कहीं पे भी इन्फ्लेमेशन हिस्ट्री है, तो ये उसको भी ठीक रखने में बहुत ज़्यादा मददगार है, क्योंकि इसके अंदर एक एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी पाई जाती है, तो शरीर के किसी भी तरह के सूजन की परेशानियों को ये ठीक करने में मददगार होता है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों इसकी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टी के बारे में। दोस्तों इसके अंदर एक, एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन को रोकने की, फंगल इन्फेक्शन को रोकने की, हर तरह के इन्फेक्शन को रोकने की क्वालिटी होती है। जैसे अगर आपको फ्रीक्वेंटली अगर कोई इन्फेक्शन हो रहा है, चाहे वो लंग्स का इन्फेक्शन हो, लाइक निमोनिया हुआ हो या कभी टाइफाइड हुआ हो, आपको यूरिनरी इन्फेक्शन हो, तो किसी भी तरह के अगर आपको बार बार यूरिनरी और इसी तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन या कोई फंगल इन्फेक्शन बार बार हो रहा है, तो ये आपको इवन उससे लड़ने में भी मदद करता है, उनसे बचाता भी है और आपके शरीर को हेल्दी रखने में बहुत ज़्यादा मददगार है। नेक्स्ट दोस्तों, जो कि आए दिन परेशानी आजकल देखने को मिलती है, मेमोरी इशू, चाहे वो बच्चे हों, बुजुर्ग हों, बड़े हों, सभी में आजकल मेमोरी वीकनेस बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है। तो ये आपकी मेमोरी को इम्प्रूव करने में बहुत ज़्यादा मददगार होता है। दोस्तों इसमें एक स्पेशली एक कंपोनेंट पाया जैसे एंथोसियानिन बोलते हैं, ये आपके जो ब्रेन के फंक्शन को अच्छा रखने में, आपकी याददाश्त को अच्छा करने में और आपकी जो इवन ब्रेन डिस्टर्बेंस में आप बोल रहे हैं कि जैसे आप बहुत एंजाइटी, रेस्टलेसनेस रहती है, आपको नींद प्रॉपर नहीं आती, इन सारी चीज़ों को भी ठीक रखने में मददगार है। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों, ये कुछ इतने इंपॉर्टेंट इसके गुण हैं जो हम कभी नहीं जानते थे कि एक शकरकंद में इतनी इंपॉर्टेंट क्वालिटी हो सकती है। इस समय ठंड का सीज़न है तो आप ठंड में पूरे ठंड भर आप शकरकंद का प्रयोग करें और अगर आप इसके लगातार एक दो महीने प्रयोग करते हैं तो ये आपके शरीर को इतना अच्छा और स्वस्थ बना देता है कि आगे के जितने भी महीने होंगे उसमें आपकी शरीर की स्ट्रेंथ बहुत अच्छी होगी और आपको एटलीस्ट इनसे रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है वो नहीं होने पाएंगी। तो इसका प्रयोग करें दोस्तों। आशा करती हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ। और अभी तक अगर आपने चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलती हूँ इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए thank you so much, stay safe and healthy.